चौदह देखिए, क्या उसके पहले वाले तो बन ही जाएँगे इजी इजी क्वेश्चन है। मान लीजिए कि ए बराबर यहाँ एक समुच्चय दिया है और एफ़ ए टू एन यानी कि इसके प्रांत जो होंगे ना, ये ए सेट है ना, ए है, ए के अवयव है, और यहाँ ए टेंस टू एन और एफ़ एन बराबर एन एन का महत्तम अभाज्य गुणनखंड द्वारा परिभाषित है। ए का महत्तम, एन का महत्तम अभाज्य गुणनखंड द्वारा परिभाषित है तो एफ़ का परिसर। तो चलिए एफ़ का मान निकालते हैं। चलिए अगर एफ़ की मान की बात करें तो आपको रखना होगा सबसे पहले नाइन। तो जब यहाँ नाइन रखेंगे ना तो एफ़ नाइन बराबर क्या होगा, एन का महत्तम अभाज्य गुणनखंड। तो यानी नाइन का महत्तम अभाज्य गुणनखंड, अगर नाइन का अभाज्य गुणनखंड की बात करेंगे तो अभाज्य गुणनखंड इसका होगा दो होगा, सॉरी दो करें तीन होगा, तीन ही ना होगा अभाज्य गुणनखंड। अगर नौ का ऐसे ले जाइएगा तो तीन होगा और यही महत्तम होगा अभाज्य गुणनखंड, यानी कि इसका हो जाएगा तीन। दस की बात करें तो दस का महत्तम अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, दस का चेक कर सकते हैं, दो पाँच है ना, पाँच आएगा। ग्यारह का महत्तम होगा ग्यारह ही होगा, देख लीजिए ग्यारह किसी से नहीं कटने वाला, ग्यारह से ही ले जाएँगे एक बार में, ठीक है। अच्छा बारह की बात करेंगे तो बारह का महत्तम अभाज्य गुणनखंड आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, दो से ले जाएँगे छः, दो से ले जाएँगे तीन, तीन हो रहा है ना। चलिए और तेरह का ले जाएँगे तो वो तेरह ही होगा। महत्तम अभाज्य गुणनखंड लिखना है, यानी कि अभाज्य गुणनखंड करेंगे उसमें जो बड़ा होगा वो उसका आंसर, तो तेरह का तो तेरह से ही ना ले जाना पड़ेगा। चलिए तो ये फलन का मान आ गया, तो इसका परिसर पूछ रहा है, तो एफ का परिसर आप तो देख सकते हैं ना, द्वितीय घटकों का समुच्चय, तो द्वितीय घटक है तीन है, पाँच है, ग्यारह है और तेरह है, ये ना हो रहा है। चलिए ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए।